तो हम जी असलाम लेकुम बैक टो मैं चैनल आई होग कि आप सब लोग ठीक होंगे अच्छे से होंगर सब मज़े में होंगे तो गाइस आज कम लोग ही मैं बाइक पी स्टार्ट कर रहा हूं यार बरना तुम्हें इंट्रो ऐसी दे देता था बट आज थोड़ा जल्दी मैं ह पहुंचते हैं देन पहले वहां पर निमाज पढ़ेंगे उसके बाद निकलेंगे तो आप सोच रहोंगे यार इतनी जल्दी में मैं निकल का रहा हूं तो पहले ही दिन अपना चालान हो गया था तो आर सी आपको पता है गांदर बल कोट में है तो हम जा रहे हैं गांदर तो पहुंचता हूं मैं साजित बाई के पास यार क्या बता हूं इतनी ज्यादा ठंड है ना यार बट निकलना तो पड़ेगा क्योंकि और सी भी तो लानी है यार बाइक में मैंने डीवी ख्लार इंसाल कराया तो अब वैसी साउंड नियार क्योंकि पापाने ना बहुत ज पास मार्केट में भी देख आर कितनी ज्यादा बीड़ा क्योंकि फ्राइडए यार उस वज़जा से बीड़ना मार्केट में ज्यादा रहती है तो गैज पहुंच चुक है साजित बाई की शौप पे आरे यावी रेडी नौफ गैज यह रहा अपना चालान यार चेक करो जली से चलते हैं यार घंडरहर साजित बैधे का कज ऐसका कॉछ काम कर रहें spatula उनकी कर रहें तो जली से वह खतम करते हैं कि तोowser केज़स अग्यादा कर देते हैं बंद कि ऑंग और कि मेरे उपर इगरने वाली थी यार क्या मुसीबत है यार कोट के चक्र मारने पड़ रहे हैं तो चलते हैं और करते हैं यह सब खतम मैंने अभी जब से मैंने बाइक लाई है ना मैंने इसको एक बार भी वाश नी कर रहा है जब आर्शी वार्शी सब लेके आएंगे खतम एक तो फिल्हाल निकलते हैं इदर से तो गैज निकल चुके है इदर से är हमरी किसमत ही खराब है जब भी हम निकलते हैं ना दूब गायब हो जाती है एन ठंड बढ़ जाती है अचानकसे अब इतनी हवारी आर इतनी ठंड लग रही है क्या बता हुं यह चानकत्स पेचे मै यार रुक गया था इंट साजद भाई आगे निकल गए है यार की डला रहे हैं पैट्रूल मेरी में दोस्ट है यार काफी है वैसे पता नहीं यार मेरे पास उन्हें पैसे भी नहीं है तो देखते हैं चालान कितने का गड़ेगा उसके बाद देखते हैं गाई इस पहले जाता है चल निकलते हैं काई सवाजद भैने इतनी गंदी क्लोज का अलमारी नहां मुझे कैमरा आप ता मैं दिखा था कि आइज ब्रीज कब तयार हो गयार कब तयार हो गयार हम सब वेट कर रहे हैं कब ये तयार होता है रहे ब्यूटिफुल लगता ना मतलब एक वो डेमो पिक्चर होती है है ना मतलब फ्यूटर की वो मैंने इसकी देखी यार ये बड़ाई प्यारा लग रहा है फुल आफ रोड चल रहा है आज अपनी रौकी बाइक आगे आगे चल रही है यार हाई वे पे वरना हमेशा है पे मैं इनके आगे होता था अब आज यही चल रहे है यह चेक करो यार म सेवेंटी चल रहा हूं वरना इतने तेज ना चलते थे ना चलने देते थे तो गईज पहुंच चुके हैं गांदरवल यार मेरे को नहीं लगता आज 10 मिनट भी लग यहां में गांदरवल तक क्यूंकि साजिद भाई खतरनाक बगा रहे थे यार बहुत गंदी बगा रहे थे तो तो गईज यह रहा गणदरवल का मेन मार्केट अब इस अब हमें जाना एक कोट में कोट आ गई है और बड़ा चाला नहों जाए बस तो गाईज यह रहा डिस्टिक कोड कमप्लेक्स गंदरवल बाइक कहां पर लगा यह समझ नहीं आ रहा है अब लगा देते हैं यहां से कहीं पर तो गईज यहां पर लगा देते हैं बाइक तो जाते हैं कोट यार क्या करे और कोट के चकर तो गईज अभी कोट में गए थे तो अधर बोला मदलब बगीन जो है ना एडोकेट उनने बोला वेट करो फिलाल तो फिलाल हम आएं बाहर चाय वाई पीना इदर चाय वाई पीते हैं तब तक तो वेट उनका भी खतम हो जाएगा उसके बाद जाएने कोट में यार फाइनल जढ़ा सून नहीं देती चलान का खत्रा भी मतलब अथना नहीं है ना नहीं है मतलब बिल्कुल ना के बराबर है तो चलो निकलते हैं दर से आर मौसम चेक करो खराब ओ रहा है और ठंड लग रहीया बहुत ज्यादा तो निकलते हैं जल्विजदी-जल्दी से तो गईज अपनी आरसी तो निकल गई लेकिन अपनी बाइक नहीं निकले गई अब छोड़ जगा चेकर ओगाइज इस इतर से ना बिल्कुल कम जगा यार उदर पे ना थोड़ी सी गैप है देखते क्या होगा तो गई चेकर हो यार बाइक कहां से निकालनी पड़ रही है अब चल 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 अब भाई यह तो चड़गी अपनी चड़ जाएगी क्या यह चैक करो गाईज तो काईज नंबर प्लेट पर पकट रहे हैं इतर पर जिनके पास एचसर पी नहीं लगा है ना उनको पकट रहे हैं ज्यादा गाईज ग्लाउज के बगेर ना आपके भाई को फुल चचा चल लो यार गाईज ए गंदा रोड है ना बस ये नो को भाई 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 ओ गाईज इतना गंदा जटका लगाना अगड़ा है देखो ये ये देखो गाईज भाई इसको क्या हो गया क्या कर रहा है यारे बंदा आज चलो गाईज देखते हैं अपनी भाई थोर्ड गेर में कितना जाती है नाइटी गाईज नाइटी जाती है ये थोर्ड गेर में अब बाई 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 अजमें कोट के चकर भी लगाने ही पड़ गया आँदा यार ये पागल बंद है अचानक आ गया आगे अगे ओ अउान्टी जी सॉरी आँटी आँड़ि major काइज फोर्थ केयर में चेक करते है यार बट थोड़ा सक्कर वा गया तो यहां से वापस खिंचते हैं कि वहाइज विंड बहुत जादा है विंड बहुत जादा है तो गाइज अभी मैं निकल चुका हूं साजिद भाई की शॉप से जल्दी से घर पहुंचते हैं आराम करते हैं आज ना मुझे कुछ वो टायर टायर शी फीलिंग आरिया यार आई डोंट नो क्यों यार मैं थक तो गर पहुंचके थोड़ा आराम करेंगे यार जैसे जैसे मतलब दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं ना कश्मीर में मोटो व्लागिंग करना ना नहीं मुश्किल होता जा रहा है यार क्योंकि इतनी ज्यादा ठंड है ना क्या बोलू मैं कश्मीर में बहुत ज्यादा ठंड बढ़ रही है तो मोटो व्लागिंग करना ना बहुत ही मुश्किल हो रहा है बट फिर भी हम आपके लिए यार व्लाग लाते हैं तो प्लीज आर चैनल को सब्सक्राइब किया करो यार वीडियो को जितना हो सके ना उतना शेयर किया करो यार प्यार दिखाओ जल्दी से वन अब भी बाइक रखते हैं अंदर तो अगर आपको किशी भी लिहाज से आर आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंचनल को सब्सक्राइब कर देना बाकि मिलते हैं किशी नेक्स्ट इंट्रस्टिंग से व्लाग में तब तक के लिए झाल में तक को सब्सक्राइब के व्लाइब कर आख का वीडियोय को लिए ऑ करना कि वीडियो ऑगा जो